हेलो स्टूडेंट्स, सब सभी को आपके अपने प्यारे channel conceptual study with Ritesh में एक बार पुनः स्वागत है। और आज की इस वीडियो में Geography MDC का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाले हैं। इंपॉर्टेंट नहीं बल्कि सीएसआर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये चांस नहीं रहता है बल्कि फिक्स रहता है कि इससे ही आएंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग को पहले ही पता चल गया कि इससे ही आएंगे, तो क्यों ना इसको बढ़िया से रेडी कर लें, ठीक है, इसको तैयार कर लें। टोटल स्टूडेंट्स 25 क्वेश्चंस हैं और इससे बाहर क्वेश्चंस आने के चांसेस ही नहीं है, ठीक है। चांसेस ही नहीं है कि इससे बाहर से आएगा, ठीक है, तो सारा इसी से आएगा, ठीक है। तो ये सारा का देख लीजिए स्टूडेंट्स। उससे पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा चैनल को, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस चैनल में डाले जाते हैं जो कि 100% फिक्स आते हैं, ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं इसमें क्या क्या क्वेश्चंस हैं और किस तरह के आंसर लिखने पड़ेंगे आप लोग को, ठीक है। देखिए, भूगोल की प्रकृति, परिभाषा एवं विषय क्षेत्र को विस्तार से लिखें। तो ये क्वेश्चन फिक्स है स्टूडेंट्स की आएगा, क्योंकि भूगोल का एग्जाम है और भूगोल के विषय के बारे में ना आए ऐसा हो नहीं सकता, ठीक है। तो परिभाषा एवं विषय क्षेत्र प्रकृति के बारे में दे दिया जाएगा, ठीक है। और बिग बैंग सिद्धांत तो देगा ही स्टूडेंट्स, क्योंकि ये तो पूरा ब्रह्मांड का उत्पत्ति इसी से हुआ है, पृथ्वी का उत्पत्ति इसी से हुआ है, ठीक है। पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधित बिग बैंग सिद्धांत का विस्तृत वर्णन करें, एडविन हब्बल के द्वारा दिया गया था स्टूडेंट्स। इसका पूरा थ्योरी हम बढ़िया से पढ़ें, क्योंकि आप लोग को पता ही होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि मेरा ज्योग्राफी बैकग्राउंड है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन के लिए हम एक एक किताब का एकदम चैप्टर पढ़े हैं, ठीक है, और पूरा डिटेल में पढ़े हैं, तो हमको ज़्यादा इसके बारे में पता है। तो स्टूडेंट्स देखिए, जो बिग बैंग सिद्धांत स्टूडेंट्स पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित है, ठीक है। फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ, सेकेंड स्टेज में क्या हुआ, थर्ड स्टेज में क्या हुआ, बहुत ही बढ़िया लगेगा स्टूडेंट्स, इसको एक बार ज़रूर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मेरा नोट्स भी अवेलेबल है तो आप उसको भी ले सकते हैं 50 रुपीज़ में। लेकिन चट्टान क्या है, what is rocks, ठीक है, तो ये रॉक्स से रिलेटेड है। चट्टान क्या है, चट्टान कितने प्रकार के होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं, इग्नियस रॉक्स होते हैं, यानी कि आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और एक और है रूपांतरित चट्टान, ठीक है। तो ये तीनों के बारे में आप लोग को विस्तृत जानकारी देना है, ठीक है। देखिए, भू आकृतियों का चित्र सचित्र वर्णन करें। भू आकृतियाँ जैसे पठार, मैदान, जितने भी चीज़ आपके सिलेबस में दिए गए थे, पठार, मैदान, झील, ये सारा कुछ, ठीक है, तो वो सारा तो लिखना ही है। उसके अलावा इसमें भू आकृतियों जैसे कि गॉर्ज, कैनियन, ये सारा भी लिख दीजिएगा, ठीक है। आगे देखना है, ग्रामीण एवं शहरी बस्तियों की समस्याओं का विस्तृत वर्णन करें। तो ग्रामीण बस्तियों का क्या समस्याएं हैं, शहरी बस्तियों का क्या समस्याएं हैं, उसको लिखना है। अभी जो एक मतलब अभी जो समय में चल रहा है समस्या, उसको लिखना है, ठीक है। तो जैसे कि शहरी बस्तियों में क्या समस्या हो रहा है, प्रदूषण का समस्या हो रहा है। ग्रामीण बस्तियों में क्या समस्या हो रहा है, इंटरनेट का समस्या हो रहा है, बिजली का समस्या हो रहा है, ठीक है, ये सारा गरीबी का समस्या हो रहा है, बेरोजगारी का समस्या हो रहा है स्टूडेंट्स, ठीक है। भारत और झारखंड के पर्यटन स्थलों का व्याख्या कीजिए। तो ये क्वेश्चन जो है स्टूडेंट्स सिर्फ इसी क्वेश्चन को आप रट नहीं पाइएगा, इतना ये पहुंचा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। सिर्फ इस क्वेश्चन को कवर करने के लिए किताब पढ़ना पड़ेगा आपको, इतना मजबूत क्वेश्चन दिया है, लेकिन आप लोग को उतना डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है। और इसमें जो है कुछ महत्वपूर्ण जैसे बेतला नेशनल पार्क हो गया, कांजीकोड़ा नेशनल पार्क हो गया, तो ये सारा जो है कुछ कुछ नेशनल पार्क हो गए, कुछ झारखंड के भी पार्क हो गए, तो उसको जो है सो आप लोग को पढ़ना है, उसके बारे में जान लेना है, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव अगर आएगा तो उसमें पूछ देगा, ठीक है। वायुमंडल का संगठन एवं संरचना का सचित्र वर्णन करें, तो आप लोग को पता ही होगा ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, जितने भी फेयर होते हैं, तो एटमॉस्फेयर में जितने भी लेयर होते हैं वो सारा कुछ इसमें लिखना है और उसका वर्णन करना है कि एरोप्लेन कहाँ पर चलता है, मानव कौन से एटमॉस्फेरिक लेयर में रहता है, तो ये सारा कुछ, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आगे देखते हैं, भूकंप का अर्थ, परिभाषा, प्रकार, कारण एवं बचने के उपाय का विस्तृत वर्णन करें। तो भूकंप के बारे में क्वेश्चन रह सकते हैं क्योंकि भूकंप हाल फिलहाल ही आया था एक बार, ठीक है। तो अर्थ, परिभाषा, प्रकार, कारण और बचने का उपाय बताना है इसमें, ठीक है। देखिए ज्वालामुखी का अर्थ, परिभाषा, कारण एवं प्रकारों को लिखिए, तो ज्वालामुखी के बारे में भी लिखना है स्टूडेंट्स, ठीक है। महाद्वीपों एवं महासागरों के निर्माण संबंधी सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। तो ये जो वेगनर का अल्फ्रेड वेगनर जो है सो एक थ्योरी दिया था जिक्सो फीट का, जिक्सो फीट वाला जो थ्योरी दिया था उसी को लिखना है इसमें, ठीक है। और भी कुछ स्पेशल वो बोला है तो उसके बारे में लिखना है। पर्यावरण अवनयन के कारणों, यानी पर्यावरण दिनों दिन जो है सो छिन्न होते जा रहा है, मतलब घटते ही जा रहा है, ठीक है। इसमें इसकी जो क्वालिटी है वो ख़त्म ही होते जा रहा है, तो किसका क्या क्या कारण है, तो पहला लिखिएगा प्रदूषण वगैरह लिख दीजिएगा, ठीक है। और जितने भी ये एसी कूलर चलाता है सारा से निकलता है, खराब गैस निकलता है इसमें, ठीक है। तो कूलर से तो नहीं निकलता है लेकिन एसी से ज़रूर निकलता है, ठीक है। तो वो सबसे जो है सो नुकसान करता है, तो वही सब। भारत में जनसंख्या वितरण का वर्णन कीजिए, तो इसमें क्या बताना है कि कहाँ पर ज़्यादा जनसंख्या, कहाँ पर कम जनसंख्या है, कहाँ पर कितने महिलाओं पर कितने पुरुष हैं, ये सारा कुछ लिखना है, ठीक है। जन्म दर, मृत्यु दर, ये सारा लिखना है। भारत में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना को प्रभावित करने वाले कारकों को लिखिए। तो भारत में जितने भी लौह इस्पात उद्योग है उसको पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा तो है नहीं, ठीक है। आराम से आप लोग जो है सो पढ़ सकते हैं इसको। सोदाहरण वर्णन करें तो आप लोग को वर्णन कर देना है, ठीक है। आगे देखिए, भारत में सूती वस्त्र उद्योग का वर्णन कीजिए। तो सूती वस्त्र उद्योग जहाँ जहाँ भी है उसका हेडलाइन दे के पूरा एकदम डिटेल में उसके बता देना है, कब स्थापना हुआ, क्या क्या कुछ हुआ, ठीक है, सारा कुछ। मानव पर्यावरण संबंध पर निबंध लिखिए। तो मानव और पर्यावरण एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है। जो कनेक्शन है उसी को लिखना है कि मानव पर्यावरण से किस प्रकार अंतर संबंधित है। तो देखिए प्रकृति तभी हम लोग को फायदा दे सकती है जब मानव अपना दिमाग लगाया, ठीक है। मानव अगर दिमाग नहीं लगाता तो प्रकृति का चीज़ रखा का रखा रह जाता, सोना जैसे पत्थर के ही समान रहता है, ठीक है। उसको जब तक मनुष्य जो है सो उसको निकालता नहीं, जानता नहीं, ठीक है, तो वही सारा संबंध को बताना। चक्रवात की परिभाषा और विशेषता को लिखना है, और प्रति चक्रवात के बारे में, एंटी साइक्लोन वगैरह के बारे में भी लिख दीजिएगा, ठीक है। पारिस्थितिक तंत्र क्या है, तो इकोलॉजी के बारे में आप लोग को पता ही, उसमें इकोलॉजी का एक स्पेशल बुक ही मिलता है, ठीक है, क्योंकि हम भी पढ़े हैं इसका पारिस्थितिक तंत्र का एक स्पेशल बुक ही। तो पारिस्थितिक तंत्र आप लोग को इसमें जो है पारिस्थितिक तंत्र में पूछ सकता है, बायोम वगैरह भी पूछ सकता है अगर ज़्यादा डिटेल में जाएगा तो, और अगर नहीं गया डिटेल में तो पारिस्थितिक तंत्र मतलब खाद्य संग्राहक तो नहीं, फूड चेन के बारे में पूछ सकता है, ठीक है। आगे देखिए क्या है, मनुष्य के विकास का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो वर्णन करना है कि मनुष्य का विकास किस प्रकार से हुआ है, ठीक है। होमोनिड वगैरह से चालू करना है, होमो सैपियंस वगैरह सारा कुछ, होमो हेबिलिस वगैरह सारा लिखना है, ठीक है। प्रवास का अर्थ लिखना है, परिभाषा लिखना है, प्रकार लिखना है, कारण और प्रभाव लिखना है। तो प्रवास का ये सारा कुछ लिखना है। GIS GPS important, ठीक है, ये प्रैक्टिकल ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसका एक स्पेशल बुक ही आता है। GIS का लीजिएगा तो अलग ही आ जाएगा, GPS का भी अलग ही आ जाएगा, ठीक है, और रिमोट सेंसिंग का भी, यानी सुदूर संवेदन, ठीक है। देखिए GIS GPS एवं सुदूर संवेदन का विस्तृत वर्णन करें। तो इस सब का जो है सो विस्तृत वर्णन करना है। तो GIS का क्या उपयोग है, GPS का क्या उपयोग है, और इसका पूरा फुल फॉर्म क्या होता है, याद रखिएगा, ठीक है, नहीं तो आप लोग को दिक्कत हो जाएगा अगर आ गया तो। तो ये सारा कुछ आप लोग को बढ़िया से लिख देना है। और मानसून क्या है, ये हमको लगता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आएंगे, क्योंकि अभी मानसून चल रहा है, अब मानसून तो चलता ही रहता है, बाकी अभी जो पानी का समय है ना, इसके लिए ये जो है सो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। कृषि क्या है, इसके प्रकारों को लिखिए, कृषि कितने प्रकार के होते हैं सारा कुछ लिखना है, महत्व लिखना है, कृषि का क्या महत्व, अगर कृषि अगर नहीं रहता तो देश में क्या हो जाता, ठीक है। विशेषताओं को लिखना है कि कृषि की क्या क्या विशेषताएं हैं, ठीक है। आगे देखिए महत्वपूर्ण अक्षांश, महत्वपूर्ण अक्षांश में जैसे भूमध्य रेखा हो गया, कर्क रेखा हो गया, मकर रेखा हो गया, और भी दो ठो रेखाएं हैं, आप लोग को पता ही होगा। और ध्रुवीय के बारे में बता देना है, ठीक है, कितना ठो देशांतर रेखा होता है, कितना ठो अक्षांश रेखा होता है, और देशांतर रेखा से हम लोग क्या जानते हैं, अक्षांश रेखा से हम लोग क्या जानते हैं, या दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, गोर किसको कहते हैं, ये सारा कुछ, ठीक है। अगला देखिए पैमाना, पैमाना यानी स्केल, रेखा चित्र, मानचित्र का महत्व और प्रकार को लिखिए। जो पैमाना होता है पैमाना बहुत इंपॉर्टेंट है, पैमाना के बगैर हम लोग नक्शा नहीं बना सकते हैं, ठीक है। रेखा चित्र क्या होता है, मानचित्र में महत्व, ठीक है। क्वेश्चन कुछ अजीब है, अजीब नहीं है। देखिए मानचित्र में पैमाना और रेखा चित्र का महत्व और प्रकार, इस तरह से लिखना था, ठीक है, बाकी कोई बात नहीं। संसाधन के प्रकार एवं संरक्षण, संसाधन के प्रकार और संरक्षण यानी संसाधनों का संरक्षण किस प्रकार कर सकते हैं और इसके कौन कौन से प्रकार हैं, इसको पूरा लिखना है, ठीक है। आइए फ्रेंड्स सारा क्लियर हो गया। जो इतना सारा क्वेश्चन करके जाएंगे उसका कोई नहीं रोक सकता, इस दुनिया में किसी के अंदर पावर नहीं है कि वो रोक ले ये मतलब अच्छा नंबर लाने से, ठीक है। इतना पावर है CSR के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो सिर्फ क्वेश्चन में इतना दम है तो आप लोग सोच सकते हैं कि इसका जो स्टूडेंट्स क्या कहते हैं नोट्स अगर लीजिएगा तो कितना उसमें दम होगा, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को स्टूडेंट्स, और अगर नोट्स चाहते हैं इसका तो तुरंत पाइए 50 रुपीज़ में, ठीक है। सिर्फ एग्जाम दिन के लिए ही इतना रखें, बाकी इसका बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। Thanks for watching, फिर मिलेंगे नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।